अपने घर को अपग्रेड करने के लिए अगर आपको इंटरनेट पर चीजें ढूंढनी आती हैं तो आप कुछ बेहद अच्छी चीजें ढूंढकर खरीद सकते हैं। आप लकी हैं कि मैं यहाँ आपकी मदद करने के लिए हूँ। असंभव लगने वाले डेकोर से लेकर कंप्यूटर जैसा बन जाने वाला टेबल तक कम खर्चा करके शायद शानदार चीजें खरीदने के लिए अपना बैंक कार्ड आप निकाल लीजिए, क्योंकि हम आपके लिए घर के कुछ सबसे जरूरी और अमेजिंग चीजों पर एक नजर डालने वाले हैं। स्टाइल से नहाइए। हम सभी ने शावर में जब बहुत गर्म या बहुत ठंडा पानी होता है तब कदम रखने की गलती की है। इस शावर हेड का काम इस प्रॉब्लम को स्टाइल से हल करना है। इस शावर से जुड़ा थर्मोग्लो पानी के टेम्परेचर के अकॉर्डिंग नीले, हरे या लाल रंग की लाइट शो करता है। शावर हेड के अंदर टेम्परेचर सेंसर एक अप्रोक्सीमेट हीट रीडिंग बताता है और साथ में लगी एलईडी को ट्रिगर करते हैं, जिसमें नीला रंग बताता है कि पानी ठंडा है, हरा हल्का गर्म और लाल बहुत ज्यादा गर्म है। अगर पानी बहुत ज्यादा गर्म हो जाता है तो ये आपको वार्निंग देने के लिए बहुत तेज फ्लैश ऑन कर देता है ताकि आप अंदर ना जाएं। सबसे अच्छी बात है कि इन एलईडी को कभी भी रिचार्ज करने की या बदलने की जरूरत नहीं है, क्योंकि वे शावर हेड के अंदर के टर्बाइन की मदद से चलती है, जो कि पानी की मदद से करंट जनरेट करता है। और बेटर एक्सपीरियंस के लिए इसका एक रेनबो वर्जन भी है जिसमें चार और कलर्स होते हैं। इसकी कीमत ग्यारह डॉलर और अट्ठाईस डॉलर के बीच है। यह अफोर्डेबल टेक्निकल पीस आपकी सुबह को और ज्यादा खुशहाल कर देगा। शानदार बेल, दरवाजे की घंटी। क्या आपने कभी सोचा था कि आप दरवाजे की घंटी सुनकर इतने एक्साइटेड हो जाएंगे? नहीं ना। मैं आपको गिडोर बेल मतलब प्रोनाउंस्ड गिडोर बेल से मिलवाता हूँ। ये पूरी तरह फंक्शनल हाफ साइज का acoustic guitar two part mount के साथ आता है, जिसको आप अपने दरवाजे के ऊपर लगा सकते हैं। इस गिटार का एक हिस्सा दरवाजे के ऊपर उल्टा चिपकता है और दूसरा दरवाजे से जुड़ता है और प्लेक्ट्रूम के साथ जुड़ जाता है, जिसका अर्थ है कि जब भी कोई उसे नीचे लेकर आता है तो प्लेक्ट्रूम स्ट्रिंग्स के साथ टकराकर बजने लगता है। आप किसकी वेट कर रहे हैं उसके हिसाब से आप एक स्पेसिफिक कार्ड प्ले करने के लिए गिटार को ट्यून कर सकते हैं। आप अपने सबसे अच्छे दोस्त के आने पर हैप्पी ट्यून भी लगा सकते हैं और वहीं दूसरी ओर आपके चालाक चाची के लिए आप डरावने कॉर्ड्स का भी सेट कर सकते हैं। ऐसा करने के लिए आपको गिटार बजाना आता हो ये जरूरी नहीं है, क्योंकि ये आपकी पसंद के अनुसार स्ट्रिंग्स को ट्यून करने के लिए एक आसान मैनुअल के साथ आता है। लेकिन अगर आप गिटार बजाना जानते हैं तो और भी अच्छा है, और क्योंकि ये सिर्फ सौ डॉलर का है इसलिए ये और ज्यादा शानदार है। जेन स्कल्पचर। 2017 में कुछ क्रिएटिव एंटरप्रेन्योर्स इंस्पिरेशन के लिए इंटरनेट पर कुछ ढूंढ रहे थे जब उन्होंने एक अद्भुत चीज देखी। जब एक स्ट्रोब लाइट के नीचे कुछ फूल और पौधे रोटेट होते हैं तब वे फॉरएवर ब्लूम होते हुए दिखाई देते हैं। जल्दी उन्होंने इसके आधार पर अपनी खुद की डेकोरेटिव लाइट तैयार की और उसे नोवाट्रोप्स नाम दिया, और वे बहुत ही सुंदर हैं।
प्लास्टिक स्कल्पचर एक ग्लास शोकेस के अंदर घूमता है और उस पर एक स्ट्रोब लाइट चमकती है जो कि शोकेस के बेस में लगी होती है, जिससे ट्रिपी ऑप्टिकल इल्यूजन पैदा होता है। लेकिन ये काम कैसे करता है? पहली बार आर्टिस्ट जॉन एडमार्क ने पाया कि जिन पौधों पर इस तरह का इफेक्ट आता है, जैसे कि आर्टिचोक, उसकी सभी पत्तियां एक दूसरे से 135 डिग्री के एंगल पर सेंटर के चारों ओर बढ़ती हैं, जिससे एक स्पाइरल पैटर्न बनता है। जब इसे एक स्ट्रोब के नीचे फ्रीक्वेंटली रोटेट किया जाए और वो भी एक डेफिनेट स्पीड से, तो मोशन ब्लर कम हो जाता है और हमारे ब्रेन को लगता है कि ये एक इन्फिनाइटली घूमने वाला स्पाइरल ऑब्जेक्ट है। नोवा ट्रोप्स के क्रिएटर्स बस इसी इफेक्ट को आर्टिफिशियल रूप से दोहराते हैं और दावा करते हैं कि वो लोग एक कमरे में जेन की फीलिंग्स लाते हैं और एंडलेस कास्केड एक मेस्मराइजिंग सेंटरपीस फॉर्म करते हैं। मुझे ये पसंद आया, लेकिन एक चीज है जिससे मैं असहमत हूँ और वो है इसकी कीमत, जो कि सिर्फ ढाई सौ डॉलर पर पीस से शुरू होती है। शायद मैं अभी के लिए अपने सीलिंग फैन को डेकोरेट करके काम चला लूंगा। प्रीटी पैनल लाइट्स असल में एक रूम के एनवायरनमेंट को बदल सकती है। नैनोलिफ के लोग ये बात जानते थे जब वे अपने रिएक्टिव लाइट पैनल डिजाइन कर रहे थे। ये super cool colour changing mood light panel flexible snap on link का उपयोग करके एक साथ कनेक्ट होते हैं। ये किसी भी स्मूथ फ्लैट सरफेस पर लगाए जा सकते हैं। इसका मतलब है कि उन्हें दीवार से छत तक भी जोड़ा जा सकता है और वे साउंड पर भी रिएक्ट करते हैं। इसलिए अगर आप उन्हें अपने स्पीकर के साथ वाली दीवार पर लगाते हैं तो वे फ्लैश करेंगे और म्यूजिक की ट्यून पर एक साथ कलर बदलेंगे। इससे भी ज्यादा इंप्रेसिव बात यह है कि आप स्क्रीन पर आ रही चीजों के अकॉर्डिंग इस पैनल का कलर चेंज करने के लिए इसे अपने टीवी के साथ सिंक भी कर सकते हैं। एक कनेक्टिंग स्मार्टफोन ऐप से 16 मिलियन से ज्यादा अलग-अलग कलर टोन को कॉन्फ़िगर किया जा सकता है, जबकि ये काफी महंगा लाइटिंग सिस्टम है जो कि 9 पैनल्स के लिए 215 डॉलर के बाद भी सबसे कूल पैनल है। सोचिए कि आपके फेवरेट गानों के साथ ये लाइट्स चल रही हैं, आपके गाने में तो भैया अलग ही जान आ जाएगी। यदि आप पैसे नहीं खर्चना चाहते हैं तो अपने मेहमानों को इम्प्रेस करने का एक सस्ता तरीका उस लाइक और सब्सक्राइब बटन को हिट करना है। मेरे काफी सारे वीडियोस देखने के बाद आपके पास किसी भी पार्टी में बातचीत शुरू करने के लिए काफी सारी इंटरेस्टिंग इन्फॉर्मेशन होगी। अब हम और ज्यादा इंटरेस्टिंग होम प्रोडक्ट्स पर वापस आते हैं। मिरेकल मिरर। धीरे धीरे स्मार्ट टेक्नोलॉजी हमारे घरों के हर हिस्से में अपनी जगह बना रही है, लेकिन आपने शायद कभी स्मार्ट मिरर के बारे में नहीं सुना होगा। मेरा मतलब है कि अभी तक तो नहीं सुना होगा। पोसाइडन स्मार्ट मिरर का अपना ऑपरेटिंग सिस्टम है जो सभी तरह के हेल्थ और ब्यूटी रिलेटेड फंक्शंस में एक्सपर्ट है। आई चेकअप से लेकर पोजीशन एनालिसिस तक इस मिरर में बहुत कुछ इंप्रेसिव फीचर्स हैं। ये चेहरों के साथ साथ इसके सामने रखी चीजों को भी पहचान सकता है और उन पर प्रॉपर रिएक्शन भी दे सकता है। जैसे कि अगर आपको शेव करने की जरूरत है तो इसे केवल एक रेजर दिखाने पर यह मैग्नीफाई फीचर आपको ओपन करके देगा।
ताकि आप करीब से देख सकें। ये सब एक बिल्ट इन स्क्रीन और कैमरा से पॉसिबल हो पाया है। तो यदि आपको डर है कि कोई आप पर जासूसी कर रहा है तो आप उसे एक मैनुअल कवर से कवर कर सकते हैं। ये मिरर फेशियल एक्सप्रेशन से भी चल सकता है और इसको फिजिकली टच करने की जरूरत नहीं है, जिसका मतलब है कि कोई गंदे फिंगरप्रिंट ग्लास पर नहीं होंगे। लेकिन इसकी कीमत देखकर, जो कि तीन हजार डॉलर से पांच हजार डॉलर के बीच है, अगर किसी ने इस पर निशान लगाए तो मैं तो भैया उनसे इसे साफ करवाऊंगा। हालांकि मिरर अभी भी डेवलपमेंट मोड में है, इसलिए आपके पास इसे खरीदने से पहले सोचने के लिए थोड़ा सा वक्त तो है। स्कॉर्पियन सीट। घर से काम करना एक आम प्रैक्टिस बन चुकी है। इसकी पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों साइड्स हैं, लेकिन एक बात है जिस पर मुझे लगता है कि हम सभी सहमत हो सकते हैं कि अगर आप घर से काम एक जायंट मैकेनिकल स्कॉर्पियन सीट पर से कर रहे थे तो आपका इस चेयर से उठने का मन नहीं करता होगा। इसे खास करके गेमिंग के लिए डिजाइन किया गया है। एक क्लूवेंस I W S के में एक बिच्छू जैसी पूंछ होती है जो कि तीन कंप्यूटर मॉनिटर तक होल्ड कर सकती है। इनकी पोजीशन को रिमोट से एडजस्ट किया जा सकता है और वो कुर्सी के पूरे आकार को भी कंट्रोल करता है। इसलिए अगर आप एक बटन से अपनी कुर्सी को कंट्रोल करना चाहते हैं और खुश होकर मजे लेना चाहते हैं तो अब ये मुमकिन है। साथ ही ये सीट वार्म भी हो सकती है और आपकी मालिश भी कर सकती है, वो भी ब्लू एलईडी लाइटिंग के स्टाइलिश ग्लो में। दुर्भाग्य से यदि आप चाहते हैं कि आपके बेडरूम में मेक चेयर की जगह बन जाए तो आपको इसके लिए पैंतीस सौ डॉलर की भारी कीमत चुकानी पड़ेगी। थोड़ा सा चुभ गया ना? <laughs> No electric no problem. Hot tub हर तरीके से बेस्ट है, लेकिन वे आजकल बड़ी आवाज करते हैं और एक बार जब आप उनको सेट कर देते हैं तो उनकी जगह बदलने के बारे में सोच भी नहीं सकते, क्योंकि वहाँ क्योंकि वो एक बड़ी परेशानी का काम है। लेकिन फायर हॉट टब या डच टब की ऐसी कोई लिमिटेशन नहीं है। इसके पांच हजार डॉलर के होने के अलावा ये हल्का पोर्टेबल बाथ बिजली से गर्म नहीं होता, बल्कि पुराने जमाने की तरह आग से होता है। गर्मी लाने के लिए आपको फायर बास्केट में तेज आग जलानी है, फिर आपको एक हॉस पाइप का उपयोग करके टब को भरना शुरू करना है। इसके बाद टब से पानी मेटल की पाइप से होता हुआ नीचे की ओर बह जाता है, जो कि गर्म आग के चारों ओर घूमता है। कोलाई ट्यूब और साथ ही उसके अंदर के पानी को ये आग गर्म कर देती है। उसके बाद ये गर्म पानी बढ़ते वाटर प्रेशर की मदद से टब में वापस चला जाता है। एक पूरे टब को 100 डिग्री फ़ारेनहाइट तक पहुंचने में लगभग दो घंटे लगते हैं। इस दौरान आग पर ज्यादा ध्यान देने की जरूरत पड़ती है, लेकिन वो नजारा और आरामदायक बात सारी मेहनत को वर्थ इट बनाता है। इतना ही नहीं, आप नहाते समय आग की लपटों का उपयोग कुछ टेस्टी खाना बनाने के लिए भी कर सकते हैं। आप और क्या चाह सकते हैं भाई। टेबल टेक्नोलॉजी। अगर कोई फर्नीचर है जिसे अक्सर अनदेखा किया जाता है तो वो है हमारा प्यारा टेबल। लेकिन ये स्लीक ब्लैक कूल ब्लॉक सिर्फ एक टेबल नहीं है, ये एक पूरा एंटरटेनमेंट सिस्टम है। इसकी ग्लास टॉप पूरी तरह से टच स्क्रीन है और ये आपको एक पावरफुल इंटेल आई फाइव कंप्यूटर जिसमें एट जीबी रैम और एक lightning fast S S D hard drive है, उसको कंट्रोल करने में मदद करता है। और जब आप गेम्स खेल रहे हो या अपने दोस्तों के साथ यूट्यूब ब्राउज कर रहे हो तो आप नीचे बने रेफ्रिजरेटर से कोल्ड ड्रिंक ले सकते हैं। इतना ही नहीं, इस टेबल के बेस में टच स्क्रीन कंट्रोल से चलने वाला फुल ब्लूटूथ सिस्टम भी है। साथ ही इसके चार्जिंग पोर्ट और वायरलेस चार्जिंग जोन आपके डिवाइस की बैटरी कभी खत्म नहीं होने देंगे। लेकिन क्योंकि ये अभी मार्केट में पूरी तरह आउटसोल्ड है, आपको आम लोगों की तरह वॉल चार्जर यूज करते रहना होगा और बस इसके स्टॉक में आने का वेट करना होगा।
स्टाइल से सोएँ। बिस्तर का उपयोग सोने के अलावा और भी कई चीजों में किया जाता है, है ना? जिन लोगों ने मोनिका मल्टीफंक्शनल स्मार्ट बेड को डिजाइन किया है वे इस बात को जानते हैं और इसे एक्सट्रीम लेवल पर ले गए हैं। इस वर्सेटाइल स्लीपिंग स्टेशन में कई फैसिलिटीज हैं जिसमें रिमोट कंट्रोल सेटिंग्स के साथ साथ एक मसाज चेयर भी शामिल है और साथ ही आप इसके अंदर बिल्ट इन ब्लूटूथ स्पीकर का भी इस्तेमाल करके अपने फेवरेट प्लेलिस्ट को चला सकते हैं या साइड पॉकेट से कोई किताब भी निकाल सकते हैं। और साथ ही में दिया हुआ फोन चार्जर तो आपकी जिंदगी को और आसान बना देता है। इतना ही नहीं, इसमें एक fold out desk, digital alarm clock और सबसे अलग एक रेयर फिल्ट्रेशन सिस्टम भी है। अब अगर आपका कमरा इतनी सारी मजेदार चीजों से भरा होगा तो आप बाहर जाएँगे क्यों? चौंकिएगा नहीं, लेकिन ये कंफर्टर आपको तीन हजार पांच सौ डॉलर का खर्चा करवा देगा। लेकिन अगर आपके पास पैसा है तो आप इस ख्वाब को साकार कर सकते हैं। किचन कॉन्स्टलेशन। मैं आपके बारे में तो नहीं जानता, लेकिन अगर मेरी किचन फ्लोर अंधेरा होने पर एक गैलेक्टिक स्पेस एस्केप की तरह जगमगाती है तो मैं सारा समय वहीं बिताता भाई। मानो ना मानो, ये कोई दूसरे डायमेंशन से आई हुई चीज नहीं है, लेकिन ये लगभग उतनी शानदार है। Reddit user one of Zulu's Minions ने एपॉक्सी रेजिन और glow in the dark powder के मिक्स का यूज करके आई कैचिंग इफेक्ट बनाया है। एपॉक्सी रेजिन एक प्रकार का चिपकने वाला मटेरियल है जो कि लिक्विड रेजिन को एक हार्डनर के साथ मिलाने से बनता है। एक बार मिक्स होने पर एक केमिकल रिएक्शन होता है जो कि मटेरियल को लिक्विड से सॉलिड में बदलना शुरू कर देता है। अगर आप फटाफट से रेजिन को एक सरफेस पर फैलाते हैं जो अभी भी लिक्विड है तो ये हार्ड हो जाएगा और जिस जगह पर इसे फैलाया गया है उस पर चिपक जाएगा। इसलिए अगर आप मिक्सचर में glow in the dark powder मिलाते हैं तो आपको एक वाइल्ड कॉम्बो मिलता है जिसका यूज किसी भी हार्ड सरफेस पर एक एक्स्ट्रा टेरेस्ट्रियल टच देने के लिए किया जा सकता है। बस इतना ध्यान रखें कि आप मास्क पहन लें क्योंकि एपॉक्सी रेजिन खतरनाक धुआँ छोड़ता है और इस चीज को अपनी स्किन पर ना लगने दें, वरना आपके साथ क्या होगा फिर तो भाई भगवान ही जानता है। सीक्रेट स्टैश शेल्फ। आप अपने वैल्यूएबल्स कहां पर रखते हैं? आपके बिस्तर के नीचे, एक लॉक किए हुए ड्रॉर में? यदि ऐसा है तो आपको उन चीजों को कम ऑब्वियस जगहों पर रखना चाहिए, जैसे यहाँ। <laughs> नहीं नहीं नहीं, नहीं, ये गधा मेरे वैल्यूएबल ये गधा मेरी वैल्यूएबल पोजीशन में से एक नहीं है। इस बुक शेल्फ के अंदर कुछ ऐसा है जो कि बहुत ही खास है। आप देख सकते हैं कि साइड पैनल में एक छुपा हुआ बॉक्स है जहां आप अपनी सभी इंपॉर्टेंट चीजों को छिपा कर रख सकते हैं, जैसे कि आपकी कीमती खरीदी हुई BeAmazed टी शर्ट्स। हालांकि भले ही चोर को किसी तरह से अंदर रखे गए सामान के बारे में पता हो, वे पैनल को खोल नहीं सकते। ऐसा करने के लिए आपको इन स्पेशल हैंडल्स की जरूरत होगी जो सीक्रेटली मैग्नेटाइज किए गए हैं, जिससे आप ड्रॉअर को बाहर खींच सकते हैं। सभी ड्रॉअर स्पेसिफिक जगह पर इक्वली मैग्नेटाइज्ड होते हैं। दुर्भाग्य से सीक्रेट स्टैश डिवाइस अभी तक बाजार में नहीं आया, लेकिन एक बार ऐसा हो जाने पर स्टोर्स अलमारियों को बनाना बिल्कुल बंद कर देंगे।
स्कोर्चिंग स्कल्पचर। नॉर्थ वेल्स में ये पैलेस जैसी प्रॉपर्टी 2020 में एक दशमलव सात पाँच यूरो मिलियन या दो दशमलव चार तीन मिलियन डॉलर में सेल पर लगी। शायद आपको लग रहा होगा कि क्योंकि ये एक किला है इसलिए इतना महँगा है, लेकिन असली कीमत तो इसके गेट के बाहर खड़े पहरा दे रही चीज की है, एक फायर ब्रीदिंग ड्रैगन। ठीक है, मुझे ये अपने घर के अंदर नहीं चाहिए, लेकिन ये किसी के भी बगीचे को एक शानदार लुक देगा। एक ट्री ट्रंक से कार्व की गई लकड़ी की इस मूर्ति को खोखला बनाकर इसमें एक ट्यूब डाली गई है जो उसके नोस्ट्रल से प्रोपेन छोड़ती है। ट्यूब के अंत में एक इग्नाइटर प्रोपेन में आग लगती है जिससे ड्रैगन आग भरी सांस लेता है। आप बहुत ही कम पैसों में अपना खुद का एक गुस्से वाला फायर स्कल्पचर बना सकते हैं। लेकिन अगर आपके पास कुछ ज्यादा ही पैसे पड़े हुए हैं तो आप साथ में इस किले को भी खरीद सकते हैं। थॉर का आवर ग्लास। ज्यादातर बेडरूम्स और उसमें रखा सामान काफी आम होता है, लेकिन एक आवर ग्लास जिसमें लाइटिंग बोल्ट हो, अब ये आपके बेड साइड टेबल पर रखने के लिए कुछ शॉकिंग चीज है। बेशक इस ऑर्नामेंट में असली बिजली नहीं है, लेकिन ये प्लाज्मा ग्लोब के जैसे डिजाइन प्रिंसिपल्स का इस्तेमाल करता है। अंदर वायर्स का एक इलेक्ट्रीफाइड कॉइल है जो कि इलेक्ट्रॉन्स को कांच के अंदर मौजूद गर्म आयोनाइज्ड गैस में बंद कर देता है। जैसे इलेक्ट्रॉन गैस के अंदर से शूट होते हैं वो प्लाज्मा में बदल जाते हैं, जिससे हमें क्रेजी लाइटनिंग देखने को मिलती है। ग्लास पर अपना हाथ रखने से इलेक्ट्रॉन आपकी ओर अट्रैक्ट होते हैं और डायरेक्शन बदलते हैं, क्योंकि ह्यूमन बॉडी अपने आसपास की हवा के कंपैरेटिवली जमीन से बिजली को बेहतर कंडक्ट करती है। लकीली हमें बिजली के कोई झटके का खतरा महसूस नहीं होता, क्योंकि इन छोटे डेस्कटॉप प्लाज्मा बॉल्स की करंट रेटिंग बहुत ही कम है, लेकिन फिर भी एक स्ट्राइकिंग इफेक्ट पैदा करने के लिए ये काफी है। ये है तो बहुत ही फैसिनेटिंग चीज, लेकिन क्योंकि ये समय को ही माप सकता है इसलिए शायद ये दुनिया का सबसे बेकार आवर ग्लास है। Circular comfort. भले ही ये वाली चेयर पहले वाली चेयर की तरह डरावनी नहीं दिखती, लेकिन फिर भी ये बहुत कुछ हद तक काफी ज्यादा फैसिनेटिंग है और इसके अंदर भी बहुत सारी चीजें हो सकती हैं। तीन मॉनिटर्स को सपोर्ट करने के साथ साथ एर्गोनॉमिक रूप से डिजाइन की गई इंसेनली फ्यूचरिस्टिक सीट आपकी पीठ को अनपैरेलल सपोर्ट देने और पोस्चर सुधारने के लिए डिजाइन की गई है और साथ ही ये सीट काफी पोजीशंस में घूम भी सकती है। एडजस्टेबल लाइटिंग और यहाँ तक कि एयर कंडीशनिंग के साथ साथ अपना इसका साउंड सिस्टम भी है। लेकिन इसमें खास क्या है, अपने आप को संभाल लीजिए भाई, क्योंकि इस पूरे सेटअप की कॉस्ट है पंद्रह हजार नौ सौ डॉलर, जो कि कुछ ज्यादा ही है। अगर आप फिर भी इससे अट्रैक्ट होकर अपना घर गिरवी रखवा कर इसको खरीदने का फैसला करते हैं तो आप सोच लीजिए कि आप लोगों को क्या बताएँगे कि आपने नया ग्रेविटोनस आइकल भी खरीदा है। इसका नाम सुनकर ही लोग आप पर हंसने लग जाएँगे। मैं तो ऐसे नाम वाली चीज पर इतने पैसे कभी ना खर्चूं भाई। नो रेन जस्ट शाइन। आमतौर पर लोग बारिश से बचने की पूरी कोशिश करते हैं, लेकिन दिलचस्प बात यह है कि रिचर्ड क्लार्कसन स्टूडियो ने इनक्रेडिबल क्लाउड लैंप की एक सीरीज बनाई है जो कि इस ट्रेडिशन से बिल्कुल अलग है। ये हल्के पॉलीमर बादल हवा के बीच में तैरते हैं जो कि क्लाउड के नीचे और क्लाउड के अंदर लगे मैग्नेट और इलेक्ट्रोमैग्नेट के एक एलेबोरेट सिस्टम के कारण होता है। इलेक्ट्रोमैग्नेट्स की मैग्नेटिक स्ट्रेंथ को चालाकी से ऑटोमेटिकली बेस में दिए गए सेंसर की मदद से बादलों में से निकल रही वोल्टेज को बदलकर बदल दिया जाता है। ये क्लाउड पूरी तरह से स्थिर रखने के लिए मदद करता है। ये इफेक्ट काफी इंप्रेसिव है। पॉलिस्टर फाइबर बादलों के अंदर छिपी हुई वायरलेस एलईडी लाइट को रिमोट से चलाया जाता है। आप चाहो तो इसमें मौसम भी बदल सकते हैं। इसके अलावा एक माइक्रोफोन भी क्लाउड में एम्बेड किया जाता है जो आपके द्वारा चलाए जाने वाले किसी भी साउंड या म्यूजिक पर रिएक्ट करता है। यदि आप इन शानदार फ्लोटर्स में से किसी एक को खरीदना चाहते हैं तो आपको भी साढ़े चार हजार डॉलर की बरसात करनी पड़ जाएगी, लेकिन इसका एक सस्ता अल्टरनेटिव भी है। सात सौ डॉलर से कम के लिए आप एक ऐसी चीज खरीद सकते हैं जो आपकी छत से लटकती है। हालांकि ये तैरता नहीं है, फिर भी इसमें बहुत सारे लाइट मोड हैं। अगर आप कभी इनमें से एक खरीदते हैं तो आप अपने आप को गॉड ऑफ थंडर भी कह सकते हैं। बस इसे उस रेनबो शावर के नीचे रखकर एक्सपेरिमेंट करने की कोशिश ना करें। बेड टूम्ब। अगर आप किसी ऐसी जगह पर हैं जहां पर भूकंप आ सकता है तो चिंता ना करें। चाइनीज इन्वेंटर वोंग वेंस्की आपकी मदद में हाजिर हैं। अभी ये केवल कॉन्सेप्ट है। वेंस्की का अजीब बेड का ये रिवोल्यूशनरी विचार शायद आपकी जान बचा सकता है। ये बेड कोलैप्स होकर आपको बेड के अंदर घुसाकर और फिर इसके अंदर के एक छोटे अंधेरे चैम्बर में बंद कर देता है। भले ये किसी मूवी की कोई डरावनी चीज लगे, मगर ऐसा नहीं है। माना कि ये सुनने में क्लॉस्ट्रोफोबिक जैसा लगता है, मगर एक बार सुरक्षित रूप से आप अंदर चले गए तो मेटल का आउटर शेल आपके ऊपर गंद नहीं गिरने देता और वहां आपके साथ साथ खाना, पानी और फर्स्ट एड की भरपूर मात्रा होती है। ये तो अच्छा है, लेकिन ऐसी चीज में फंसना जब आपके पास कोई मदद करने वाला ना हो, साथ ही टॉयलेट भी ना हो, तो थोड़ा सा डरावना हो जाता है। फिर भी वेंस्की को 2010 में इस रहने लायक मजबूत बेड के लिए एक पेटेंट मिला और क्योंकि ये आपकी जान बचा सकता है तो मेरे हिसाब से इस पर खर्चना वर्थ इट होगा मेरे भाई। क्रेजी कैटवॉक। बहुत से लोग इस बात से सहमत हैं कि अगर आपके घर पर कोई जानवर नहीं है तो वो सचमुच का घर नहीं है, और यदि आप बिल्लियों को पसंद करते हैं तो आपको पता चल जाएगा कि बिल्लियों को चढ़ना कितना पसंद है। जब पीटर कोहेन आदमी है, बिल्ली नहीं है, उसने 1988 में कैलिफोर्निया में एक नया घर खरीदा तो उन्होंने जल्दी से बहुत सारी बिल्ली के बच्चे को अपनाना शुरू कर दिया। अपनी आर्किटेक्चरल स्किल्स का उपयोग करते हुए बिल्ली प्रेमी पीटर ने अपनी बिल्लियों के लिए स्पाइरल लैंप, वोलरन, बेडिंग एरिया और यहाँ तक कि फूलों को बनाना शुरू कर दिया। उन्होंने अपने कंस्ट्रक्शन को कैटवॉक का नाम दिया। अब जगह ये पीटर का घर कम और एक कैट सेंचुरी ज्यादा लगती है। यहाँ तक कि इसके बेडरूम भी रैंप से ढके हुए हैं। ये देखते हुए कि उसके पास फिलहाल 26 बिल्लियां हैं जो घर के चारों ओर दौड़ती रहती हैं। इसमें कोई आश्चर्य की बात नहीं कि इस घर को साफ रखने के लिए कम से कम 5 मशीन्स की जरूरत होती होगी। मैं अपने पुराने घर को तो नहीं बदलूंगा भाई, लेकिन शायद एक रैंप बना लेना काफी मजेदार होगा। इसमें एक बिल्ट इन स्क्रैचिंग पोस्ट भी है। मुझे तो इन्हें देखकर ही खारिश हो रही भाई। पीटर किस तरह से ये सब मैनेज कर पा रहा होगा।
एक अद्भुत डोर। आप शायद अपने घर के दरवाजों पर ज्यादा ध्यान नहीं देते, वे सिर्फ एक कमरे से दूसरे कमरे में जाने का तरीका है, है ना? ठीक है, अगर आपके घर में ऑस्ट्रेलियाई आर्टिस्ट क्लेमेंस टॉगलर का एवोल्यूशन डोर होगा तो यह आपके घर की भी शोभा बढ़ा देगा। फ्यूचरिस्टिक ब्लैक डोर चार ट्रायंगुलर सेक्शन से बना है, जो खुलने के साथ ही अपने आप मुड़ जाते हैं। व्हाट्सएप बंद होने पर वापस सीधे हो जाते हैं। नीचे की ओर पिवोट्स और बीच में एक सिंगल हिंज दरवाजे के दो हिस्सों को जोड़ता है और इजी डिजाइन के कारण इसे हैंडल की भी जरूरत नहीं होती। बस एक हल्का सा धक्का और ये खुल जाता है। क्या आप भी यही सोच रहे हैं कि ये अब तक का सबसे सेटिस्फाइंग दरवाजा है, जबकि ये अभी के लिए केवल एक प्रोटोटाइप है? तोगलर ने कहा कि वो इसे फ्यूचर में सेल के लिए रख सकता है, लेकिन मेरे ख्याल से मुझे दरवाजे को नहीं लेना चाहिए, वरना मेरा सारा समय तो इसको खोलने और बंद करने में निकल जाएगा भाई। बिग ब्राइट ब्लास्ट। सोचिए आप सुबह उठे और आपने आंखें खोली, सबसे पहली चीज देखी तो आपको कैसा लगेगा? सोचिए आप सुबह उठे और आपने आंखें खोली और सबसे पहली चीज आपने ये देखी तो आपको कैसा लगेगा? फॉर्चुनेटली ये एक रियल न्यूक्लियर एक्सप्लोजन नहीं है, लेकिन एक लैंप है। इस अल्ट्रा रियलिस्टिक डिजाइन को हाथों से कॉटन, मेटल वायरिंग और एक छुपी हुई एलईडी का इस्तेमाल करके बनाया गया है। एक coating glow in the dark powder look को पूरा करती है और इसे एक रेडियो एक्टिव इफेक्ट देती है। हालांकि क्योंकि ये सारी मेहनत सिर्फ एक टैलेंटेड इंसान की है, आपको सिर्फ एक पीस के लिए दो सौ अठारह डॉलर खर्च करने होंगे और शायद डिलीवरी के लिए बारह महीनों का इंतजार करना होगा, लेकिन ये एक न्यूक्लियर को भी पीछे छोड़ देता है। और अगर आपको हर दिन उठते ही अपनी आंखों के सामने अपनी मौत को देखने का शौक है तो आपके लिए इससे बेहतर ऑप्शन और कोई नहीं होगा। एटसी पर ईविल इंक ईयू ढूंढें और आपको ये एक तड़कती भड़कती चीज मिल जाएगी। स्टनिंग स्टेयरकेस। दरवाजों की तरह आप शायद सीढ़ियों को भी सिर्फ एक जगह से दूसरी जगह तक जाने की चीज समझते हैं, लेकिन पिवोटिंग मोड, पिवोटिंग डोर के आइडिया की तरह ही, जिसके बारे में हमने बात की थी, Manhattan based architect Steven Harris ने एक सीढ़ी इतने सुंदर तरह से डिजाइन की है कि आपका मन करेगा कि आप वहीं बैठे रहें। कैला लिली फ्लावर की शेप पर बेस्ड एक अपैरल रेलिंग के साथ ये सीढ़ियां नीचे की तरफ बनाई गई हैं। बस इमेजिन कीजिए कि आप उसमें नीचे की ओर स्लाइड कर रहे हैं। बेशक आप ऐसे इस स्टेयरकेस को तो नहीं खरीद पाएंगे, लेकिन आप पैसे देकर ऐसा स्टेयरकेस अपने घर पर तो बनवा ही सकते हैं। लेकिन अगर आपने ऐसा कर दिया तो सब आपसे इंप्रेस हो जाएंगे। वैसे भी ये रेगुलर सीढ़ियों से काफी अलग और हटके होगा। होम ड्रोन। लंबे समय तक अपने घर को लावारिस छोड़ना बहुत ही चिंता वाला काम हो सकता है। ये सोचकर सबको डर लगता है कि क्या पता जब वो छुट्टी लेकर मजे कर रहे हो तो कोई अजनबी आदमी उनके घर में घुस जाए। लेकिन अमेज़न के स्मार्ट होम सिक्योरिटी डिवीजन, जिसका नाम रिंग है, शायद इस परेशानी का हल निकाल चुका है। एक फ्लाइंग ड्रोन जिसमें एक कैमरा फिट किया गया है जो आपके घर के अंदर अपने स्टेशन से लॉन्च होता है, और अगर इसके सेंसर पॉसिबल ब्रेक इन का पता लगाते हैं और घर की चौकीदारी करते हैं, इसे ऑलवेज होम कैम कहा जाता है। जब ड्रोन चालू होता है तो घर के मालिक को अपने स्मार्टफोन पर एक सूचना मिलती है और वो उसकी लाइव फीड देख सकता है। और ये एक साइंस फिक्शन फिल्म से आया हुआ खिलौना नहीं है, बल्कि इसको अमेरिका में कभी भी रिलीज और लॉन्च किया जा सकता है। क्रिटिक्स इस बात पर बहस कर रहे हैं कि ये देखते हुए कि अमेज़न थियोरेटिकली उन फाइल्स तक कैसे पहुंचेगा जो कैमरा कैप्चर करता है, ड्रोन होम प्राइवेसी का उल्लंघन है और एक बुरे फ्यूचर का दावा करता है। लेकिन रिंग रिप्रेजेंटेटिव्स का कहना है कि ये पूरी तरह से सुरक्षित होगा।
कंपनी के एक स्पोक्स पर्सन ने कहा है कि जब यह काम नहीं कर रहा होता है तो ये एक डॉक में रहता है जो कमरे को कवर्ड करता है, इसलिए जासूसी करना असंभव होगा। ढाई सौ डॉलर की शुरुआती कीमत के साथ आप ये सोच सकते हैं कि आपके घर को सेफ रखने के लिए ये एक छोटी सी कीमत है, लेकिन क्या इससे सच में आपकी प्राइवेसी को खतरा है? अगर आप इसे खरीदते हैं तो नीचे कमेंट्स में लिखकर मुझे जरूर बताएँ। मिरर्ड मैडनेस। भले ही आप मार्वल के बहुत बड़े फैन ना हो, कॉमिक बुक पर बेस्ड फिल्में इतनी फेमस हो गई हैं कि आपने शायद थानोस की इन्फिनिटी गॉन्टलेट, हालाँकि मुझे कुछ इक्वली इनफाइनाइट मिला है जो उस पुरानी चीज की तुलना में ज्यादा अच्छा दिखता है, और ये है भी रियल। मैं इन्फिनिटी डोडेकाहेड्रॉन की बात कर रहा हूँ। ये एक आकर्षक रूप से शानदार चीज को इसके क्रिएटर्स द्वारा एलईडी आर्ट इंस्टॉलेशन के रूप में डिस्क्राइब किया गया है और इसमें 12 अलग-अलग टू वे ग्लास मिरर वाले और इसमें 12 अलग-अलग टू वे ग्लास मिरर वाले एल्यूमिनियम फ्रेम शामिल हैं। ये व्यूअर को अपने रिफ्लेक्शन को देखे बिना इनफाइनाइट लाइट इल्यूजन को दिखाता है। उसके अंदर 960 अलग-अलग एलईडी को सिग्नल भेजने वाले सर्किट बोर्ड हैं जो डिफरेंट पैटर्न और लाइट मोड्स का एक खूबसूरत एरे प्रोड्यूस करते हैं। अगर आप कांच के एकदम करीब खड़े होते हैं तो ये ऐसा दिखता है जैसे कि इसमें ज्योमेट्री खत्म ही नहीं हो रही है। ये इतना शानदार है कि इसको लेने का मेरा भी मन कर गया भाई। इसका नाम है डीप लाइट 12, जिसके केवल 500 लिमिटेड एडिशन शो स्टॉपर्स ही बनाए गए हैं और मुझे लगता है कि इसकी कीमत सुनते ही आपका मुंह खुला का खुला रह जाएगा। पांच हजार डॉलर का एक पीस है। ऐसा लगता है कि इन लोगों को ये भ्रम है कि हम जैसे लोगों के पास अंधा पैसा है। हम्म, मुझे लगता है कि इनफाइनाइट गॉन्टलेट, मुझे लगता है कि इनफाइनाइट गॉन्टलेट भी एक बहुत ही अच्छी चीज है। आप अपने घर में इनमें से कौन सी अमेजिंग चीज चाहते हैं? क्या आपकी विश लिस्ट में पहले से ही कुछ अनबिलीवेबल चीजें हैं? मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में आकर बताएं और हाँ, देखने के लिए शुक्रिया।